टोक्यो पराउलम्पिक में सिल्वर मेडल जीत कर इतिहास रशने वाले गौतमबुद नगर के जिलाधिकारी और देश के पहले आईयस अधिकारी सुहास एलवाई को अरजुन अवार्ड से समानित किया जाएगा ये सरबुच अवार्ड पाने वाले ये पहले आईयस अधिकारी होंगे आपको बता दे कि नैशनल स्पोर्ट्स अवार्ड कमिटी ने सुहास एलवाई का नाम अरजुन अवार्ड के लिए प्रस्तावित किया है हाला कि इसमें टोक्यो पॉर अलम्पिक और पैरा अलम्पिक में मैडल जीतने वाले अन्य खिलाडियों का भी नाम शामिल है लेकिन पैरा अलम्पिक में शांदार प्रदर्शन करने वाले डीम सुहास एलवाई के लिए ये बेहत खास होगा वो देश के पहली आईस हैं जिनोंने पैरा अलम्पिक में सिल्वर मैडल जीता है